Welcome back. तो ये आपका मोशन का नेक्स्ट क्लास है, है ना। तो चलिए हम लोग अगले क्लास में देखते हैं क्या, ये क्लास में आप दे-, देखने जा रहे हैं क्या, VELOCITY। इसके पहले आपने देख लिया था SPEED। तो व्हाट इज VELOCITY, VELOCITY क्या होता है? तो the rate of change of position of an object with time is called the VELOCITY of that object. This is the definition. Formula के टर्म में देखिए आपको समझ में आएगा। VELOCITY इज इक्वल टू होता है DISPLACEMENT बाय टाइम। DISPLACEMENT क्या होता है ये मेरे को अब बताने की आवश्यकता नहीं है, आप लोग समझ चुके हैं। तो VELOCITY is equal to DISPLACEMENT by time. और SPEED तो आप जानते ही हो, SPEED मैंने पढ़ाया था। SPEED इज इक्वल टू क्या होता है, DISTANCE बाय टाइम। ये दोनों में डिफरेंस है। ओके, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ यहाँ DISTANCE है और यहाँ DISPLACEMENT है। अगर यूनिट देखा जाए दोनों का तो DISPLACEMENT का भी यूनिट मीटर होता है और DISTANCE का भी मीटर होता है, यानी मीटर पर सेकेंड। और इसका भी यूनिट क्या है, मीटर पर सेकेंड। DISTANCE हमारा स्केलर, टाइम स्केलर, यानी स्केलर डिवाइडेड बाय स्केलर। आपका SPEED भी क्या है, स्केलर। ओके, VELOCITY हमारे को वेक्टर है, VELOCITY हमारे को वेक्टर क्वांटिटी है। देखिए DISPLACEMENT क्या है, वेक्टर है, और टाइम क्या है, स्केलर है। Vector by scalar, vector, scalar by scalar, scalar. चलिए इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, लेकिन देखते हैं। तो VELOCITY क्या हो गया, वेक्टर हो गया। SPEED क्या हो गया, स्केलर हो गया। VELOCITY इज इक्वल टू क्या हो गया, rate of change of DISPLACEMENT। Rate of change of DISPLACEMENT को कहते हैं VELOCITY, और rate of change of DISTANCE, ठीक है, को क्या कहते हैं हम लोग, SPEED। तो DISTANCE और DISPLACEMENT चेंज होने के चलते ही हमारे को SPEED और VELOCITY का वैल्यू चेंज कर जाता है। तो ये तो देख लिए यूनिट क्या होता है। अब डायमेंशन अगर हम लोग देखना चाहें तो बड़ा आसान है। ये क्या हो जाएगा, इसका यूनिट हो गया मीटर पर सेकेंड। ओके, तो इसका भी यूनिट तो वही है, ऐसा यूनिट मीटर पर सेकेंड। तो डायमेंशन क्या हो जाएगा, एल टी माइनस वन, यानी हम इसे लिख सकते हैं M zero L T minus one, और ठीक सेम इसका भी वही रहेगा, सेम है M zero L T minus one. Okay, क्लियर? तो ये तो समझ में आ गया आप लोग को। अब आगे देखते हैं यूनिफॉर्म VELOCITY और नॉन यूनिफॉर्म VELOCITY या वेरिएबल VELOCITY। तो आपने देखा था यूनिफॉर्म SPEED और नॉन यूनिफॉर्म SPEED, तो वो तो समझ में आ गया, तो ये भी समझ में आ ही जाएगा, इसमें भी कुछ नहीं है, सेम चीज़ है, लेकिन यहाँ DISTANCE के जगह पर DISPLACEMENT है। An object is said to possess uniform VELOCITY, एक ऑब्जेक्ट को कह सकते हैं कि उसके पास यूनिफॉर्म VELOCITY है यदि इफ इट कवर्स, यदि वह कवर करता है equal DISPLACEMENT in equal interval of time, यदि इक्वल DISPLACEMENT कवर करता है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, यूनिफॉर्म VELOCITY। और if an object is moving with a non uniform VELOCITY then it will have unequal DISPLACEMENTs in equal interval of times. और यदि इक्वल समय में आपको पास क्या हो, अनइक्वल इंटरवल्स ऑफ DISPLACEMENT, यानी DISPLACEMENT अलग-अलग हो एक ही समय में। अगर आप देख लो, ये आपका हर एक समय जो है 5 सेकंड का है, ओके, और इस 5 सेकंड में यदि DISPLACEMENT जो है कभी आपका 10 मीटर होता है, कभी 15 मीटर होता है, कभी 20 मीटर होता है, कभी 5 मीटर होता है, तो this is the example of variable VELOCITY या नॉन यूनिफॉर्म VELOCITY। क्लियर? तो ये चीज़ें भी क्लियर है। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन देखते हैं। During a hard sneeze your eyes might shut for 0.5 second. एक छींक आ गया बड़ी सी, गाड़ी आप ड्राइव कर रहे हो और छींक आ गया, जिसके चलते आपकी आँखें 0.5 सेकंड के लिए बंद हो गई। If you are driving a car, और यदि आप एक कार ड्राइव कर रहे हो at 90 kilometre per hour, 90 kilometre per hour से, during such a sneeze how far does the car moving during the time, उस समय में कार कितनी दूरी चल चुकी है। एक छींक मारे कितने देर के लिए, 0.5 सेकंड के लिए। तो टाइम दिया हुआ है कितना, 0.5 सेकंड। आपका SPEED कितना है, 90 किलोमीटर पर आवर, है ना। तो उसे VELOCITY v से लिखते हैं, 90 किलोमीटर पर आवर। अब ये क्या है, 0.5 सेकंड है, है ना, और ये क्या है, आवर में है, तो इसे हमें मीटर पर सेकंड में चेंज करना होगा एसआई यूनिट में। ये तो एसआई यूनिट है लेकिन ये एसआई यूनिट में नहीं है। तो मैं जानता हूँ 90 किलोमीटर है तो 1000 और आवर है तो 3600।
डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। तो ये हमारे को आ जाएगा क्या, मीटर पर सेकंड में। डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, ओके। और ये आपको 36 और 90 है, इसे भी हम लोग काटना शुरू करें। तो चलिए आप काट दीजिए, अठारह दूनी छत्तीस, पाँच दूना दस, कट गया। और अब ये कट जाएगा अठारह पचे नब्बे, यानी 25 मीटर पर सेकेंड, ओके। ये हमारे को आ गया VELOCITY. और टाइम मालूम है तो कितना दूरी हम चल चुके हैं, तो S बराबर वी टी, ये फार्मूला आपको याद है, S बराबर वी टी मैंने बताया है। तो VELOCITY कितना है 25, टाइम कितना है 0.5 सेकेंड, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा, पच्चीस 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 से वन टू फाइव वन अंक के बाद एक डिजिट के बाद पॉइंट है तो हो गया, यानी 12.5 मीटर अप्रॉक्सीमेटली इसे हम लिख सकते हैं 13 metre answer. Okay, so simple, ऐसे ऐसे क्वेश्चन इंटर के एग्जाम में आ जाते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एवरेज SPEED। तो एवरेज SPEED क्या होता है? एवरेज SPEED होता है total distance travelled by total time taken. सबसे सिंपल फार्मूला याद करो, average SPEED, focus on formula. Average SPEED is equal to क्या होगा? Total distance travelled, total distance travelled by total time taken, total time taken. तो इस प्रकार से हम लोग एवरेज SPEED किसी भी ऑब्जेक्ट का निकाल सकते हैं। जैसे मान लो कि एक कार है, ठीक है, अब यह कार जो है पहला 5 सेकंड चलती है और इस 5 सेकंड में, ठीक है ना, 150 मीटर चलती है। अगला 10 सेकंड चलती है और इस 10 सेकंड में 400 मीटर चलती है। अगला 20 सेकंड चलती है और इस 20 सेकंड में 1000 मीटर चलती है। ओके, और अगले फिर 5 सेकंड में ये 100 मीटर चलती है। तो हमें कहता है कि इसका एवरेज SPEED निकालो। तो बहुत आसान है एवरेज SPEED निकालना। इसका average SPEED is equal to क्या हो जाएगा? Total distance by total time. Total distance कितना हो गया? 150 plus 400 plus 1000 plus 100, total distance हो गया। टोटल टाइम टेकन यानी 5 प्लस 10 प्लस 20 प्लस 5। अब बताओ यूनिट क्या होगा इसका? मीटर पर सेकेंड, सब एक ही यूनिट में है।
है ना, मीटर सेकंड तो मीटर पर सेकंड। तो इस तरह से आप आसानी से एवरेज SPEED निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं। एवरेज SPEED के पास क्या होगा, सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा, डायरेक्शन नहीं होगा। क्लियर, क्योंकि ये स्केलर है। Average speed of an object is defined as the total distance travelled by the object divided by total time taken. Total distance travelled किया बाय टोटल टाइम टेकन से हम लोग डिवाइड कर देंगे तो एवरेज SPEED हमारे को निकल जाएगा। अब देखिए एवरेज SPEED केस वन, एक केस की हम लोग चर्चा करते हैं। यदि कोई पार्टिकल है covers distance S one S two S N with speed V one V two V N, then उसका एवरेज SPEED क्या होगा। तो आपके पास दिया हुआ क्या है, DISTANCE दिया हुआ S is equal to S one S two dot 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 S N, okay. और एवरेज SPEED का फॉर्मूला क्या होता है, total distance by total time taken. तो टोटल DISTANCE तो हम तो ऐड करके निकाल लेंगे, S is equal to S one plus S two plus S N, okay. लेकिन टाइम हमें नहीं दिया हुआ है, हमें VELOCITY दिया हुआ है V one V two V N, है ना। और टाइम बराबर क्या होगा, तो हम लोग जानते हैं एस बराबर we into T, तो यहाँ से टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एस बाई we. तो अलग अलग टाइम के लिए एस वन के लिए आपका टाइम क्या हो जाएगा, एस वन के लिए टाइम हो जाएगा S one by V one, that is equal to T one is equal to T one बराबर हो जाएगा। उसी प्रकार से आप टी टू बराबर निकाल लोगे तो वो क्या हो जाएगा, S two by V two. इसी तरह से T N is equal to S N by V N. तो ये टाइम भी हम लोग अलग-अलग DISTANCE में कितना टाइम लगा कवर करने में ये भी निकाल लिए, आसान है। तो अब हमारे को रहा एवरेज SPEED निकालना। तो एवरेज SPEED is equal to हम लोग जानते हैं total distance travelled by total time taken, है ना। यानी हम लिख सकते हैं S one plus S two plus dot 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 dot, ठीक है, डिवाइडेड बाय टाइम टेकन। तो टाइम टेकन क्या हो गया, T one plus T two plus T N dot dot dot. तो उसी तरह से हम लोग लिख सकते हैं यहाँ क्या, S one by V one plus S two by V two plus dot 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 dot, ये हो गया। तो ये हो गया हमारे को एवरेज SPEED निकालने का तरीका। यदि हमारे को दिया हुआ रहे DISTANCE और VELOCITY तो हम लोग इस तरह से आसानी से निकाल सकते हैं। इसमें किसी को कोई शंका नहीं है। ओके, तो केस टू देखते हैं। एक सेकंड केस क्या आता है कि if a particle moves with speed V one V two V three, यदि कोई पार्टिकल्स जो है वो मूव कर रहा है V one V two V three से और T one T two T three time लगा, तो आपको निकालना है एवरेज SPEED. और एवरेज SPEED का फॉर्मूला तो आप लोग जानते ही हो, क्या होता है, total distance by total time taken. Total distance by total time taken, ये होता है फार्मूला। तो बस फार्मूला पर हमें पुट करना है, दिमाग नहीं लगाना है ज़्यादा। तो DISTANCE तो दिया हुआ नहीं है, तो DISTANCE हम निकाल सकते हैं। DISTANCE S बराबर क्या होता है, v इंटू टी, हम लोग जानते हैं। तो यहाँ से S one is equal to क्या हो जाएगा, V one into T one. S two is equal to क्या हो जाएगा, V two into T two. S three is equal to क्या हो जाएगा, V three into T three. Clear? ये S one, S two, S three हमने निकाल लिया। So simple. अब ये वैल्यू पुट कर देंगे तो आसानी से हमारे को आंसर भी आ जाएगा। तो average speed is equal to क्या हो जाएगा, टोटल DISTANCE, यानी V one into T one. तो V one T one plus V two T two plus V three T three, अगर और रहेगा तो सबको सम करते जाएंगे, plus dot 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 divided by total time taken, तो T one T two T three, तो T one plus T two plus T three. So simple. तो इस तरह से इन दोनों कंडीशंस में आप एवरेज SPEED हो चाहे एवरेज VELOCITY हो, आप लोग निकाल सकते हो। क्लियर है, समझ में आ गया? तो एक छोटा सा प्रॉब्लम देख लेते हैं, न्यूमेरिकल्स। एक कार है, कह रहा है कवर्स द फर्स्ट हाफ, पहला आधा, ध्यान देना, of the DISTANCE between two places at a SPEED of 40 kilometre per hour and second half और दूसरा half at 60 kilometre per hour. Calculate the average SPEED. हमें एवरेज SPEED निकालना है, यही निकालना है ना, एवरेज SPEED. ओके, तो चलिए, बहुत सिंपल है, आसानी से हम इसे हल करेंगे। यह हमारा DISTANCE है, मान लो ए से बी तक कोई कार जा रही है, तो टोटल DISTANCE कितना हो गया, एक्स। तो फर्स्ट हाफ कितना हो जाएगा, x by two, second half कितना हो गया, एक्स बाई टू। क्लियर है? और ये फर्स्ट हाफ जाती है कैसे, आपको 40 kilometre per hour, 40 kilometre per hour. Second half जाती है कैसे, 60 किलोमीटर पर आवर। ये दो अलग-अलग टाइमिंग में जाती है, ठीक है ना। तो हमारे को निकालना क्या है, एवरेज SPEED. तो सबसे पहला अपना फार्मूला तो लिख दो, तो आपका सॉल्व हो जाएगा। डायग्राम ड्रॉ करने के बाद फार्मूला लिखो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Average SPEED is equal to total DISTANCE, DISPLACEMENT नहीं ना, DISPLACEMENT कब होगा, जब VELOCITY होगा। Total DISTANCE by total time taken, total time taken तो टोटल DISTANCE कितना हो गया, x by two plus x by two, that is equal to x, तो वो तो एक्स ही हो जाएगा, that is equal to x by two plus x by two by total time taken. तो इस एक्स बाई टू को चलने में कितना समय लगा, तो हम लोग फार्मूला जानते हैं क्या, हम लोग फार्मूला जानते हैं एस बराबर we into T, इसलिए टी बराबर क्या हो जाएगा एस बाई we. तो एस कितना हो गया x by two by V, that is equal to forty, ठीक है। इसके नीचे वन कर दो तो ये वन ऊपर चला जाएगा और ये फोर्टी यहाँ चला आएगा, that is equal to x by eighty. ये हो गया हमारे को यहाँ जो लगने वाला समय है वो हो गया एक्स बाई एटी, और ये हमारी मोटी लकीर हो गई डिवाइडेड वाली, ठीक है। प्लस उसी प्रकार से हम लोग यहाँ का भी टाइम निकालेंगे, तो ये टी टू हमारे को आ जाएगा क्या, एक्स बाई वन ट्वेंटी आ जाएगा, क्लियर। तो plus x by one twenty हो गया। तो अब इसे हम लोग हल करना शुरू करेंगे और इसे हल करेंगे। तो ये तो बहुत आसान हो जाएगा हमारे को हल करना। ऊपर वाला तो हमारे को देखिए वो है, और नीचे वाले को हल करते हैं, ऊपर वाला तो हमारे को क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, क्लियर। और नीचे वाले को अगर हल करते हैं तो हम सिर्फ नीचे वाला हल करते हैं। यहाँ पर देखिए 80 और 120 का एलसीएम निकालना है, तो बहुत आसान है। आप जो छोटा वाला संख्या रहे ना उसको आप मल्टीप्लाई करना शुरू कीजिए और नियरेस्ट मल्टीप्लिकेशन से जो इस, ये भी काट दे तो वो कर ले। 80 तो नहीं होगा, 82 या 160, तो 160 भी नहीं होगा एलसीएम इन दोनों का, 83 या 240। अच्छा 240 से ये 80 तीन बार में काटेगा और 120 दो बार में काटेगा, यानी इसका एलसीएम आएगा कितना, 240, ठीक है। हम सिर्फ नीचे वाले को हल कर रहे हैं, सिर्फ इसको, ठीक है। तो 80 तीन जा 240 यानी थ्री एक्स और प्लस ये क्या हो गया आपका टू एक्स, ओके। ये हो गया एक सौ बीस दूना दो सौ चालीस, टू एक्स हो गया। अब इसको हल कीजिए तो क्या हो गया five x by two forty, ये हो गया five x by two forty, यानी कि इसका पूरे का जो हल है ये हमारे को आ गया कितना, five x by two forty, clear है। अब ये मेरे को हल आया है। चलिए मैं इसे इस साइड को इरेज कर देता हूं। अब आप ध्यान दीजिए, तो इधर तो x by two plus x by two वो क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, है ना। तो वो एक्स हो गया, तो एक्स बाई वन आ गया ऊपर का, क्लियर। और नीचे जो है five x by two forty है, five x by two forty, एकदम सिंपल मैं आपको हल करना बता दे रहा हूं, ठीक है। दैट इज इक्वल टू, अब क्या होगा, टू फोर्टी ऊपर चला जाएगा, कहाँ चला जाएगा, सबसे ऊपर, फाइव एक्स यहां पर, क्लियर। यानी हो गया क्या, two forty x divided by five x, एक्स से एक्स कट जाएगा और 5 से 240 कटेगा, यानी फाइव एट पाँच चौबीस और पन्ने चालीस, फोर्टी एट, यानी कितना आ गया, 48 हमारे को आया। अब 48 का यूनिट क्या होगा, किलोमीटर पर आवर में, क्योंकि सबका सब इसी में है, ये भी किलोमीटर पर आवर, ये भी किलोमीटर पर आवर था, इसलिए इसे हमें मीटर पर सेकंड में बदलने की कोई ज़रूरत नहीं आई। यानी आंसर हमारे को आ गया 48 kilometre per hour answer. Clear? तो आप इस सवाल को इस तरह से हल करेंगे, समझ गए? एवरेज SPEED कैसे निकाला जाएगा, जो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, नोट डाउन कर लेंगे और आसानी से ये सवाल आता है एग्जाम में, है ना। और बच्चे कंफ्यूजन में गलती करते हैं क्या, कुछ बच्चे तो करते हैं क्या, सीधा वो देखें और कहें सर 40 प्लस 60 हम लोग निकल देखें एवरेज करने का, डिवाइडेड बाय 2, ये हो गया 100 बटा दो, यानी 50 किलोमीटर पर आवर। कहता है कि ये एवरेज हो गया। इस तरह से बच्चे निकाल के कहते हैं कि सर 50 किलोमीटर पर आवर, तो ये आंसर गलत हो जाएगा और नंबर आपको 0 आ जाएगा। कितना आएगा, 48 किलोमीटर पर आवर। कैसे निकलेगा ये समझ में आ गया, सारा का सारा फार्मूला बेस्ड। तो अगला जो टॉपिक है एवरेज VELOCITY। तो एवरेज VELOCITY जो क्या है, तो एवरेज VELOCITY जो है वो सिंपल यहाँ DISPLACEMENT होगा, है ना, और DISPLACEMENT को हम लोग टाइम से डिवाइड करके ऐड करेंगे। Average VELOCITY of a body is defined as the change in position और DISPLACEMENT divided by the time interval in which that DISPLACEMENT occurs. Total DISPLACEMENT by total time taken. Average VELOCITY जो होता है वो क्या होता है, एवरेज VELOCITY ठीक आपका एवरेज SPEED की तरह ही एवरेज VELOCITY होता है, लेकिन यहाँ DISTANCE ना होकर के DISPLACEMENT होता है। Total DISPLACEMENT by total time taken. Okay, average VELOCITY का फॉर्मूला आपको मालूम हो गया, total DISPLACEMENT by total time taken. तो VELOCITY हमारा वेक्टर है, तो एवरेज VELOCITY भी हमारे को क्या होगा, वेक्टर होगा। एसआई यूनिट क्या होगा, वही सेम होगा, मीटर पर सेकेंड। क्लियर? तो ये सब चीज़ें क्लियर हैं। अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल देख लेते हैं, चलिए ध्यान दीजिए, इसे पढ़िए आप लोग। A car is moving, एक कार मूव कर रहा है along a straight road line, एक स्ट्रेट लाइन पर से ओपी, जिसे कि हम लोग ओपी कहते हैं। यहाँ ओ से कार चलना शुरू किया और पी तक जाता है। In the given figure it moves from O to P in 18 second. ये क्या करता है, ओ से पी तक, ओ से पी तक जाता है कितना देर में, 18 सेकंड में। क्लियर?
And returns from P to Q in 60 seconds. और फिर ये P से Q तक आता है, इस Q के पास पहुंचता है कितने देर में? 6 सेकंड में। 6 सेकंड में Q तक लौट के चला आता है। What are the average velocity and average speed of a car going from O to P? पहले तो हमें निकालना है क्या, O से P तक जाने में टोटल एवरेज VELOCITY क्या होगा और एवरेज SPEED क्या होगा। तो आप ध्यान दीजिए कि O से P तक जाने में हमें निकालना है कब का, O से P तक जाने में। तो आप ध्यान दीजिए O से P तक का टोटल DISTANCE कितना होगा, 360 मीटर, और DISPLACEMENT कितना होगा, 360 मीटर। दोनों सेम होगा क्योंकि O इसका इनिशियल पॉइंट और P इसका फाइनल पॉइंट दोनों हमेशा 360। यानी कहने का अर्थ है कि from O to P, O to P में नंबर 1 केस आप देखेंगे क्या कि DISTANCE जो है वह DISPLACEMENT के बराबर है। DISTANCE कवर्ड और DISPLACEMENT कवर्ड दोनों बराबर है, ठीक है। जब दोनों बराबर है तो क्या होगा, आपका SPEED और VELOCITY, एवरेज SPEED और एवरेज VELOCITY भी इक्वल ही होगा। और SPEED बराबर क्या होता है, DISTANCE बाय टाइम। तो DISTANCE कितना हो गया 360, 360, और टाइम O से P तक जाने में कितना देर लगा है, तो 18 सेकेंड, 18 सेकेंड, तो 18 से डिवाइड हो गया तो 18 दूना 36, 20, तो आ गया आंसर कितना, 20 मीटर पर सेकेंड। एवरेज SPEED भी यही होगा, ठीक है ना, एवरेज SPEED हमारे को यही हुआ और इसका एवरेज VELOCITY भी यही होगा, सेम होगा, दोनों सेम होगा क्योंकि DISTANCE और DISPLACEMENT दोनों सेम है। क्लियर? तो ये तो हमारे को सॉल्व हो गया, इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर दिए। सो सिंपल, ये आसान सा एक छोटा सा फार्मूला प्रॉब्लम है। लेकिन अगला देखिए इसी क्वेश्चन में अब हम कहते हैं कि आपको निकालना है कब, from O to P and back to Q। अब क्या है कि O से पहले था, फिर P पर गया और P से Q पर लौट के चला आया। फाइनल जो इसका पोजीशन है वो कहां पर है, Q। इनिशियल पोजीशन O पर और फाइनल पोजीशन Q पर है। तो DISPLACEMENT कितना होगा, सिर्फ यहां से यहां तक का, यही ना DISPLACEMENT हुआ। दिस इज द DISPLACEMENT, यह DISPLACEMENT हुआ कितना, 240 मीटर। DISPLACEMENT हो गया 240 मीटर। और इसमें टोटल टाइम कितना लग गया, टोटल टाइम लग गया O से P तक जाने में और P से Q तक लौटने में, यानी 18 प्लस 6 कितना हो गया, 24 सेकेंड। टोटल टाइम लग गया आपको 24 सेकेंड। ओके, तो एवरेज VELOCITY निकल जाएगा। एवरेज VELOCITY आसान है, तो average VELOCITY is equal to क्या हो जाएगा, total DISPLACEMENT by total time. Total DISPLACEMENT हो गया 240, टोटल टाइम लग गया 24, यानी कट गया 10 टाइम्स में, यानी 10 metre per second. This is the answer. ये तो हमने निकाल लिया एवरेज VELOCITY। अब नेक्स्ट चीज देखते हैं एवरेज SPEED। तो एवरेज SPEED में देखना क्या है, टोटल DISTANCE ट्रेवल्ड। तो टोटल DISTANCE इसने कितना तय किया, क्योंकि जितना तय करेगा उतना पेट्रोल लग जाएगा। तो टोटल DISTANCE हो गया आपको 360 पहले गया और फिर 360 से चला आया 240, यानी 360 माइनस 240 दैट इज इक्वल टू 120 मीटर, है ना। तो यानी टोटल DISTANCE कितना हो गया, पहला हो गया 360 मीटर जो चला वो, और फिर P से Q तक जो आया ये दूरी दैट इज 120 मीटर, ये दोनों ऐड हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत किसी को नहीं ना। यानी टोटल DISTANCE कितना चला इसने, 360 plus 120 that is equal to 480 metre. समय कितना लगा, तो समय तो वही लगा 24 सेकंड, आने में इसे समय तो उतना ही लगा क्योंकि वहाँ से वहाँ गया 18 सेकंड और फिर यहाँ तक आने में इसे 6 सेकंड लगा, तो टोटल टाइम लगा 6 सेकंड। इसलिए एवरेज SPEED क्या हो जाएगा, total DISTANCE 480 by total time taken 18 plus 6 यानी 24। ओके, तो एवरेज SPEED क्या हो गया, अब 24 से 480 काट दो 20, that is equal to 20 metre per second. अब यहाँ देखो आपका एवरेज SPEED क्या है, 20 मीटर पर सेकेंड, लेकिन एवरेज VELOCITY कितना है, 10 मीटर पर सेकेंड। तो ये डिफरेंस है आपको एवरेज VELOCITY और एवरेज SPEED में। आंसर हमने निकाल लिया। तो ये सवाल आपको एग्जाम में आता है और इसे आपको बनाना रहता है। क्लियर है, नोट डाउन, किसी को कोई सवाल नहीं है। ओके, तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए एक सवाल और है, अच्छा वही सवाल है, उसी को एक जगह रखा गया है। चलिए हम्म, अब इस सवाल को हम लोग देखते हैं। A body travels from A to B at 40 meter per second and from B to A 60 meter. Calculate the average velocity. अब यहाँ देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, सॉल्यूशन ये भी एग्जाम में दे देता है, इंटर के एग्जाम में, प्लस टू के एग्जाम में, प्लस तो दे-, देता ही देता है, बोर्ड एग्जाम में तो आता ही है ये सब। कोई बॉडी है जो ए पर है, ठीक है, और ए से बी जाता है, ए से बी जा रहा है वो बॉडी, कैसे जा रहा है? 40 मीटर पर सेकेंड। इस समय इसका स्पीड जो है वो है 40 मीटर पर सेकेंड जाने का। और फिर वो बी से ए पर लौट के चला आता है, पुनः मुस्को भवा, पुनः यह फिर घर पे चला आता है, कैसे? 60 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो निकालना है हमें एवरेज VELOCITY। तो एवरेज VELOCITY का फॉर्मूला सभी को मालूम है, क्या होता है एवरेज VELOCITY का formula? Total displacement, total displacement by total time taken, total time taken. Okay, तो टोटल DISPLACEMENT कितना हो जाएगा? तो ये यहां से निकला, इसका इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट वही बताता है ना। Total DISPLACEMENT is equal to क्या होता है? Final VELOCITY, uh, final point minus initial point. यही तरीका है निकालने का DISPLACEMENT का। तो इनिशियल पॉइंट भी ए पर और फाइनल पॉइंट भी पी ए पर, यानी that is equal to zero, यानी कोई नहीं, घर से निकले और घर पर ही चले आ गए, यानी टोटल DISPLACEMENT क्या है? जीरो है। और जीरो में किसी भी चीज़ से आप भागा दे दो वो जीरो ही होगा, यानी इसका एवरेज VELOCITY क्या हो जाएगा? Zero metre per second. Answer so simple, zero इसका आंसर हो गया। अब हम इसमें बाकी दिमाग लगाकर टाइम वगैरह निकालने की क्या ज़रूरत है, जब हम जान ही लिए कि टोटल DISPLACEMENT जीरो है तो बाकी सब भी तो जीरो ही रहेगा। तो यहाँ तक ये क्लियर हो गया, आपको कोई प्रॉब्लम्स अब तो नहीं है। अब देखिए the X T graph representing an object at rest is, यहाँ देखिए चार ग्राफ आपको दिए गए हैं। अब इस चारों ग्राफ में देखिए कि कौन सा ऐसा ग्राफ है जो कि बता रहा है कि उसमें ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है, मूव नहीं कर रहा है। आप देखकर बताओ मेरे को, किसमें जो है ऑब्जेक्ट जो है वह रेस्ट में है, मूव नहीं कर रहा है। ध्यान से देखो और मेरे को बताओ। यहां क्या है, टाइम बढ़ रहा है, क्लियर। और यहां जो एक्स जो देख रहे हो, ये जो पॉइंट है ये 25 मान लो, 25 पर है, तो ये समय चेंज हो रहा है लेकिन ये हमेशा 25 पर ही बैठा हुआ है, इसलिए ये स्ट्रेट लाइन है। और यहाँ पर क्या है, समय चेंज हो रहा है और समय के साथ साथ क्या है, कभी यह 5 पर है, कभी 10 पर है, कभी 15 पर है, कभी 20 पर है, कभी 25 पर है, इसलिए ये ऐसा लाइन हो गया है ना। अगर दोनों को मिलाओ तो इस तरह से कटान बन रहे हैं, क्लियर है ना। यानी कि अभी ये यहाँ पर है, यानी ये एक्स पर यहाँ पर होगा, यानी यहाँ 25 है तो 25 पर होगा, ये यहाँ पर है तो यहाँ अगर 20 है तो ये यहाँ 20 पर होगा और समय यहाँ पर होगा, यानी यहाँ भी क्या है, चेंज हो रहा है पोजीशन। यहाँ भी देखो तो ये क्या है, पोजीशन चेंज हो रहा है। इसे पकड़ने का बड़ा आसान तरीका है कि आप काट कर देख लेते हो। जैसे यहाँ पर कहाँ है भाई, तो यहाँ से मिलाए और यहाँ से मिलाए, देखिए समय अभी यहाँ है तो ये एक्स यहाँ है, अभी इसे देखिए यहाँ तो ये यहाँ है और ये यहाँ है। इसे देखिए चेंज हो रहा है ना, समय के साथ साथ इसका पोजीशन चेंज हो रहा है, यानी इसमें भी चेंज हो रहा है। इसमें देखिए तो इसमें भी समय के साथ साथ पोजीशन चेंज हो रहा है, हर जगह समय के साथ क्या हो रहा है, पोजीशन जो है वो चेंज हो रहा है। क्लियर है? लेकिन ये जो फर्स्ट वाला केस है इसमें क्या है, समय चेंज कर रहा है लेकिन पोजीशन वही है, समय चेंज कर रहा है लेकिन पोजीशन वही है, समय चेंज कर रहा है पोजीशन वही है, तो आंसर हमारे को ए हो जाएगा। क्लियर? यानी ऑब्जेक्ट रेस्ट में किसमें बैठा हुआ है, ए वाला ग्राफ में। क्लियर? तो एग्जाम में आएगा तो बना डालोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये अगला क्वेश्चन देखो, The coordinates of object with respect to a frame of reference at t is equal to 0 minus 103 and if t is equal to 5 second its coordinate is minus 104. देखिए जब हमारा को कोऑर्डिनेट्स दे रहा है क्या, t is equal to जब 0 है तब, और दो दूसरा है t is equal to 5 second, दो कोऑर्डिनेट्स दिया है। इस समय हमारे को क्या है, ये है माइनस वन, जीरो और थ्री, जब जीरो सेकंड है और t जब पाँच सेकंड का होता है तो यहाँ कोऑर्डिनेट देता है माइनस वन, जीरो और फोर। तो ये फर्स्ट वाला तो बता रहा है एक्स, सेकंड वाला बता रहा है वाई, थर्ड कोऑर्डिनेट्स बता रहा है जेड। ये तीन कोऑर्डिनेट्स बता रहे हैं। क्लियर? तो यहां आप देखो दोनों सेम है, यहां भी सेम है, तो चेंज किस में हो रहा है, जेड में, यानी समय परिवर्तित हुआ तो ये जेड कोऑर्डिनेट्स पर चेंज कर गया। क्लियर है? जेड कोऑर्डिनेट्स में चेंज कर गया, यानी मोशन अलोंग जेड एक्सिस हमारा यह आंसर होगा। मोशन अलोंग एक्स एक्सिस नहीं होगा क्योंकि एक्स एक्सिस में मोशन नहीं हुआ है। मोशन अलोंग वाई एक्सिस नहीं होगा क्योंकि वाई एक्सिस में जीरो जीरो ही रह गया है। रेस्ट पोजीशन बिटवीन ये भी गलत है, पोजीशन इसका चेंज कर गया है टी से जीरो से फाइव सेकंड के दौरान, किसमें, जेड एक्सिस में। तो आंसर हमारे को हो गया ये motion along Z axis. Clear? ऐसे सवाल अब हल हो जाएंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, अब देखिए the position time graph for a uniform motion. अब इसमें कौन सा ऐसा पोजीशन टाइम ग्राफ है, ये पोजीशन टाइम ग्राफ है। देखिए X X X X, X का मीनिंग होता है पोजीशन, पोजीशन बता रहा है, और टी जो है टाइम का, ये जो ये वाला जो लाइन है ये टी का लाइन है और ये एक्स का लाइन है, एक्स टी एक्स टी। तो ये पोजीशन टाइम ग्राफ में देख करके आप बताइए कि कौन सा जो ग्राफ है जो कि बता रहा है कि यूनिफॉर्म मोशन में, माने कि हमेशा एक समान गति से जा रहा है, दस मीटर पर सेकंड से जा रहा है, एक निश्चित समय में एक निश्चित दूरी तय करता है, कौन सा?
तो फर्स्ट ग्राफ अगर देखते हो तो इसमें तो सीधा ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, क्योंकि हर जगह इसका पोजीशन चेंज नहीं हुआ है, तो ये तो नहीं होगा आंसर, ये कट गया। सेकंड ग्राफ देखो तो ये जहां भी आप कर्व देख लो ना, तो इसका मतलब है नॉन यूनिफॉर्म मोशन है। कर्व का मतलब होता है नॉन यूनिफॉर्म, तो ये भी कर्व है और ये भी कर्व है, इतना दूर तक तो रेस्ट में रहा और इसके बाद ये कर्व हो गया, यानी वेरिएबल SPEED है, वेरिएबल SPEED है, वेरिएबल मोशन है। तो ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, ये दोनों छट गया, तो यही होगा, छांट करके निकाल लिए। इसमें देखो एक निश्चित समय पर तो ऐसा जो लाइन जो जाए, ठीक है ना, तो ये आपको रिप्रेजेंट करता है किसको, यूनिफॉर्म मोशन को, क्योंकि एक निश्चित समय पर एक निश्चित दूरी तय करता है। तो यहाँ क्या होगा, SPEED आपका यूनिफॉर्म रहेगा। क्लियर? तो यहाँ तक में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो आगे फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। Thank you, good bye.